कभी-कभी रसोई में सामग्री के अनुपस्थिति के कारण कुछ ऐसे व्यंजन का आविष्कार हो जाता है जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। ऐसा ही कुछ बना आज मेरी रसोई में पोहे की भजिया। ये इतनी स्वादिष्ट बनी है कि मैं खुद को इस विधि को बांटने से रोक ही नहीं पाई। चलिए देखते हैं इसे मैंने किस तरीके से बनाया और कैसे बनाया है और किस वजह से बनाया है। तो इसे बनाने के लिए हम सबसे पहले एक कटोरी पोहा लेंगे और उसे अच्छे से धो लेंगे और पानी में भिगो कर रखेंगे ताकि वह मुलायम हो जाए। फिर हाथों से इसे अच्छे से मसल लेंगे। आप चाहें तो इसे विद्युत से चलने वाली छोटी चक्की में एक बार घुमा सकते हैं, इससे आपका काम भी जल्दी हो जाएगा और आपकी मेहनत भी बच जाएगी। अब इसमें डालिए एक छोटी कटोरी दही, फिर डालिए आप दो तीन चम्मच बेसन। बेसन हम अभी कम ही डालेंगे, अगर आपको बीच में लगेगा कि बेसन कम है तो आप और मिला सकते हैं। तो सब अभी सिर्फ इतना डालना है हमको कि पोहे को हम बांध सकें। बेसन सिर्फ पोहे को बांधने के लिए है, नहीं तो आपकी भजिया तेल में फट सकती है। अब इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार, बारीक कटी हुई हरी धनिया पत्ती, कुटी हुई धनिया के बीज, फिर डालेंगे अजवाइन जिसे हम हथेली से रगड़ कर डालेंगे। फिर डालेंगे हम बारीक पिसी हुई लाल मिर्च। ज़्यादा मसाले का इस्तेमाल हम नहीं करेंगे, परंतु आप इसमें दो तीन चम्मच तिल डालना ना, ना भूलें। तिल बहुत ही स्वाद बढ़ाता है। ये भुना हुआ तिल है जो कि कुरकुरा है, तो इससे भजिया बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। अब इसे अच्छे से हम मिला लेंगे। मैंने इसमें प्याज नहीं डाला है क्योंकि प्याज बहुत ही महंगी है और मुझे लगता है कि प्याज के बिना मैं इसे स्वादिष्ट बना सकती हूँ। अगर आपको लगता है कि प्याज, अदरक, लहसुन डालना है तो आप डाल सकते हैं। फिर इसमें हम डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च, जो कि मैं डालना भूल गई थी तो अभी मैंने डाला है। अब इसमें हम पानी मिलाएंगे, पानी मिलाना ना भूलें। मुझे लग रहा है कि बेसन थोड़ा सा कम है तो मैंने दो चम्मच फिर से मिलाया है। और अच्छे से मिलाने के बाद पानी ज़रूर मिलाएं ताकि आप इसे अच्छे से भजिया बना पाएँ। अब गरम तेल में इसे तलेंगे। जब तलने लगे आप तो आंच को आप मध्यम कर लीजिए ताकि भजिया अच्छे से पक जाए, अंदर तक पक जाए और बाहर से ये कुरकुरा रहे। तो ये भजिया का आविष्कार ऐसे इस तरीके से हुआ है कि मेरे घर में प्रतिदिन नाश्ता बनना ज़रूरी है और ये एक अच्छी आदत भी है। तो मेरे रसोई में अभी सिर्फ पोहा था, दो दिन से मेरे घर में पोहा ही बनाया है मैंने। तो बेसन इतना नहीं था कि भजिया बना सकूं और सूजी इतनी नहीं थी कि उससे इडली, उपमा या अप्पे बनाऊं, और जौ भी इतना नहीं था जिससे चीला बनाऊं या उपमा बनाऊं। तो इस तरीके से मैंने ये बनाया है भजिया कि पोहा भी नहीं बना तो पोहे और बेसन को मिलाकर मैंने भजिया बनाया।
बेसन का भी इस्तेमाल हो गया और पोहे का भी। ये बहुत ही स्वादिष्ट बना है। ये बाहर से कुरकुरा है और अंदर से मुलायम है। आप इसे बनाकर देखिए। अगर आपको ये पसंद आता है तो अपने दोस्तों तक इसे ज़रूर बांटें। अगर आप ये मुझे पहली बार देख रहे हैं तो आप मेरी सदस्यता लेना ना भूलें और प्रतिक्रिया देना ना भूलें। देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।